नमस्कार। BA second year general English का पेपर फर्स्ट आपका डिस्क्रिप्टिव होगा और उसमें टेन क्वेश्चंस होंगे और आपको उसमें से चार करने होंगे। लेकिन आ, मैं एक चीज़ बताऊँ देखिए अगर जिन लोगों के पास लिटरेचर है वो तो पहले से ही इस बात से आ, परिचित होंगे लेकिन जिनके पास लिटरेचर नहीं है आ, सिर्फ जनरल है वो देखें कि ये जो लिटरेचर का पेपर था पेपर फर्स्ट ये भी इसी पैटर्न पर आना था यानी कि डिस्क्रिप्टिव ही होना था दस क्वेश्चन आने थे लेकिन उनमें से चार करने थे। अब किया क्या यूनिवर्सिटी ने कि जो पहला क्वेश्चन था ये कंपलसरी कर दिया और इस क्वेश्चन में पहले क्वेश्चन में उन्होंने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दे दिए। अब ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ये करना ज़रूरी है। देखिए ऊपर इंस्ट्रक्शन देखिए question number one is compulsory और यहाँ इन्होंने एक्सप्लेनेशन भी दे दिए जिसको कि नहीं आना था। हालाँकि मैंने आप लोगों को बताया था कि आ सकता है, इस तरीके से भी दे सकते हैं। तो अब जो इन्होंने लिटरेचर में किया है लिटरेचर वालों के साथ, वो जनरल इंग्लिश वालों के साथ नहीं करेंगे, इस बात की कोई गारंटी नहीं। आपके साथ भी ऐसा ही हो सकता है कि एक क्वेश्चन वो आ, ऐसा दे दें जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हों और वो उसको कंपलसरी कर दें, या फिर उसमें टेक्सचुअल ग्रामर हो आ, या फिर फिल इन द ब्लैंक्स हों, ये सब कुछ आपको दे सकते हैं। वो एक ऐसा क्वेश्चन बना दें, फर्स्ट क्वेश्चन इस, इस तरीके का बना दें टेन मार्क्स का, जैसे कि इन्होंने इसमें किया था। तो ये भी हो सकता है किसी भी टाइप का आ सकता है पहला क्वेश्चन। उसकी उसका इलाज क्या है, आपको उसके लिए क्या करना होगा। मैंने सारे आपको अपलोड कर रखे हैं चैप्टर्स, तो उन चैप्टर्स को ध्यान से सुनिए, पढ़िए, और क्योंकि जो आएगा आपका क्वेश्चन पेपर वो टेक्स्ट से बाहर तो आएगा नहीं। जो जो आपके सिलेबस में है सिक्स आपके एसेज प्रेस्क्राइब्ड हैं, तो उन सिक्स एसेज को आप ध्यान से पढ़िए। मैंने सारे वीडियो अपलोड किए हुए हैं, आप उनको एक बार सुन ज़रूर लीजिए। <coughs> इसके अलावा जो एनिमल फार्म है वो भी आप पूरा पढ़ लीजिए, उसके भी दस वीडियो टेन चैप्टर्स हैं तो वो अपलोडेड हैं ही। अभी तो आपके पास टाइम भी है, फिफ्टींथ को है आपका एग्ज़ाम, ये जो फर्स्ट पेपर है फिफ्टींथ को होगा, तो टाइम तो है, अगर आप चाहें तो वो पूरा डिटेल में पढ़ लें फर्स्ट क्वेश्चन के लिए। इसके अलावा टेन क्वेश्चंस मैंने आपके लिए जो इम्पोर्टेंट हैं, जो मुझे लगता है आएंगे, वो मैंने सेलेक्ट किए हैं। तो इसमें पहला जो क्वेश्चन है मैंने पहले चैप्टर से ही लिया है।
और जैसा कि आता है हर साल एग्जाम में, पहला question, what is the difference between work and play according to Herbert Read. तो हर्बर्ट रीड का जो चैप्टर है वर्क एंड प्ले, उसमें हर्बर्ट रीड ने वर्क और प्ले के बीच में डिफरेंस बताया है। तो ये क्वेश्चन हर साल आता है और उसका पूछने का तरीका बदल जाता है, है ना। या फिर is there no difference at all, क्या वर्क और प्ले में कोई डिफरेंस ही नहीं है। ये क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा गया था 2016 में। और किसी भी तरीके से घुमाकर पूछें लेकिन आपका जवाब वही होगा। और जवाब जो इसका आंसर है वो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, आपने वीडियो देख ही लिया होगा, नहीं देखा है तो देख लीजिए। ये क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा गया था, summarise work and play in your own words, इस तरीके से भी कई बार आया है एग्जाम में। तो चाहे इस तरीके से पूछा जाए या ऊपर ये तरीके से पूछा जाए, आपको आंसर वही देना है। आपको वर्क और प्ले का जो डिफरेंस हर्बर्ट रीड ने बताया है वो आपको अपने आंसर में बताना है। तो आंसर आपको वही लिखना है जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। फिर जो सेकंड क्वेश्चन है वो है जेबी प्रीस जेबीएस हाल्डेन का लॉज ऑफ नेचर। इस पर भी आ, मैंने इसका आंसर पहले ही अपलोड कर दिया है। क्वेश्चन देखिए, what are the two classes of laws mentioned by J B S Haldane. तो जे बी एस हाल्डेन ने दो तरीके के लॉज बताए हैं, तो वो आपको यहाँ पर बताने हैं। और आ, मैंने आपको चैप्टर भी पढ़ाया हुआ है और आंसर भी इसका अपलोड किया हुआ है। ये 2016 में ये क्वेश्चन आया था। Summarise the views of Haldane on the laws of nature in your own words. या फिर यही सवाल इस तरीके से आ सकता है कि समराइज कीजिए जे बी एस हाल्डेन के व्यूज़ को, विचारों को on the laws of nature, यानी प्रकृति के नियमों पर जो उसके विचार हैं, इन योर ओन वर्ड्स, अपने शब्दों में उसको बताइए। या फिर यही सवाल आपको इस तरीके से पूछा जा सकता है, what message does Haldane want to convey through the essay the laws of nature. तो ये जो एसे है जे बी एस हाल्डेन का लॉज ऑफ नेचर, उसके माध्यम से वो आपको क्या संदेश देना चाहता है। तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से आए, आपको आंसर वो लिखना है जो मैंने आपको पहले ही अपलोड किया हुआ है वीडियो, देख लीजिएगा उसको। और लेकिन जो चैप्टर वाला वीडियो है वो ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। टोटल मुझे लगता है कि शायद थर्टी सेवन या थर्टी एट वीडियोस मैंने आपके लिए अपलोड किए हुए हैं B A second year general English के, जिसमें कि एनिमल फार्म पर भी है और ये आपके जो सिक्स चैप्टर्स हैं उनमें भी है। फिर थर्ड क्वेश्चन को देखिए, ये कई तरीके से आया है, जिस जिस तरीके से आया है वो मैंने कोशिश की है कि हर तरीके से आपके लिए वो क्वेश्चन मैंने नोट कर लिया है। आ, मैंने कई क्वेश्चन पेपर देखे पिछले सालों के, तो इन्हीं तरीकों से आता है, क्वेश्चन पूछा जाता है। अब थर्ड क्वेश्चन जो है वो किस तरीके से पूछा जाता है, वो आल्डस हक्सली के जो चैप्टर है इंडिविजुअल्स एंड मासेस, उस पर आता है third question. Critically evaluate Huxley's views on individuals and masses, यानी आल्डस हक्सली के जो व्यूज़ हैं, विचार हैं इंडिविजुअल्स और मासेस पर, यानी व्यक्ति और भीड़ दोनों पर, इन योर ओन वर्ड्स, तो उन व्यूज़ को अपने शब्दों में बताइए। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से आता है, या फिर यही इस तरीके से पूछा जाएगा, why does the writer worry about people, यानी ये लेखक क्यों चिंता करता है लोगों के बारे में, when they become a part of crowd, जब वो भीड़ का हिस्सा बन जाते हैं। तो जब व्यक्ति अकेला होता है तो उसका व्यवहार अलग होता है, जब वो भीड़ का हिस्सा बन जाता है तो उसका व्यवहार अलग होता है। तो ये इस तरीके से भी पूछा जाता है सवाल। फिर एक और तरीके से यही क्वेश्चन पूछा जाएगा, how does psychology of individual differ from the masses, कि जो साइकोलॉजी है यानी जो मनोविज्ञान है व्यक्ति का, वो भीड़ के मनोविज्ञान से अलग क्यों होता है। Why does his behaviour change in crowd, भीड़ में उसका व्यवहार क्यों बदल जाता है। ये मैंने अपलोड किया हुआ है आंसर, आपने देख ही लिया होगा वीडियो, इसको आप डिस्कस कीजिए, ठीक है। ये 2016 में इस तरीके से पूछा गया था सवाल, और यही सवाल 2017 में कैसे पूछा गया था ये देखिए। In the essay individuals and masses a philosophy has been discussed, यानी जो निबंध है इंडिविजुअल्स एंड मासेस उसमें एक दर्शन uh, का डिस्कशन हुआ है, विचार विमर्श हुआ है एक दर्शन का। Explain in your own words, तो उसको अपने खुद के शब्दों में एक्सप्लेन कीजिए, समझाइए। तो बात वही हो गई, चाहे कान किधर से भी पकड़ ले एग्जामिनर आपका, आपको एक ही जवाब देना है जो कि मैंने आपको अपलोड किया हुआ है वीडियो में। ये 2017 में इस तरीके से सवाल पूछा गया था। फिर ये फोर्थ क्वेश्चन देखिए, how does the writer display the problems of growing child through children at play. तो जो अगला आपका निबंध है वो चिल्ड्रन एट प्ले, उसमें से है, फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ चैप्टर है ये। तो how does the writer display, यानी कैसे लेखक दिखाता है द प्रॉब्लम, समस्याएँ ऑफ ग्रोइंग चाइल्ड, बढ़ते हुए बच्चे की, थ्रू चिल्ड्रन एट प्ले। तो ये जो निबंध है चिल्ड्रन एट प्ले, इसके माध्यम से डिस्कस, इसको डिस्कस कीजिए, या फिर explain in your own words the essay children at play, या फिर अपने शब्दों में एक्सप्लेन कीजिए, समझाइए निबंध चिल्ड्रन एट प्ले को। ये 2017 में इस तरीके से आया था। तो ये, ये अभी मैंने इसका वीडियो अपलोड नहीं किया है इस चैप्टर का, आ, शायद आज कर दूंगी वो भी, आज या कल में।
तो एक क्वेश्चन आपका ये हुआ। फिर फिफ्थ क्वेश्चन को देखिए, what idea does the writer want to present, यानी क्या आइडिया लेखक प्रस्तुत करना चाहता है through the lesson symptoms. Symptoms जो लेसन है, पाठ है, उसके माध्यम से लेखक क्या विचारधारा प्रस्तुत करना चाहता है। तो एक तो ये तरीका हुआ, इस ऐसे आ सकता है ये सवाल सिम्टम्स चैप्टर में से। फिर दूसरे तरीके से ये पूछा जा सकता है what are the various symptoms, यानी वो क्या विविध, अ, सिम्टम्स हैं, अ, लक्षण हैं दैट आर प्रेजेंटेड, जो कि प्रस्तुत किए गए हैं इन द चैप्टर, पाठ में। या फिर यही सवाल पूछा जा सकता है why did the author go to the medical man, यानी जो लेखक है वो मेडिकल मैन यानी डॉक्टर के पास क्यों गया। व्हाट वाज द प्रेस्क्रिप्शन, तो उसको प्रेस्क्रिप्शन क्या दिया गया, यानी जो डॉक्टर दवाई लिखता है ना उसको प्रेस्क्रिप्शन बोलते हैं। What was the prescription the medical man wrote for him, तो उसको, अ, मेडिकल मैन यानी कि डॉक्टर ने क्या प्रेस्क्रिप्शन लिख के दिया, तो ये आपको बताना होगा। अ, चैप्टर आपने पढ़ा ही है मेरे साथ, तो आपको पूरा मालूम ही है कि डॉक्टर के पास क्यों गया था लेखक और डॉक्टर ने उसको क्या प्रेस्क्रिप्शन लिख के दिया। और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है चैप्टर का सिम्टम्स का, तो एक बार उसको देख ज़रूर लीजिएगा। क्वेश्चन मैंने अभी, अ, इस पर भी अपलोड नहीं किया है, अ, शायद यही दो चैप्टर्स रह भी गए हैं, बाकी तो, अ, सब पर अपलोड कर दिए हैं। फिर, अ, क्वेश्चन सिक्स देखिए, what does the writer suggest, यानी लेखक क्या सुझाव देता है टू अवॉइड, बचने के लिए, फुलिश ओपिनियंस, बेवकूफ़ी से भरी हुई राय से। ये तो इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। या फिर write in your own words, अपने खुद के शब्दों में लिखिए the views of Bertrand Russell, Bertrand Russell के विचारों को टू अवॉइड फुलिश ओपिनियंस, यानी बेवकूफ़ी की राय से बचने के लिए। तो दोनों में से किसी भी तरीके से आ सकता है। अच्छा, अक्सर आप देख रहे होंगे कि क्वेश्चन, अ, ये ज़रूर पूछा जाता है कि अपने शब्दों में बताइए, अ, लेखक ने क्या कहा। ये सारे, अ, जो जितने भी चैप्टर्स हैं आपके, उनमें एक ये क्वेश्चन कॉमन है, अपने शब्दों में बताइए। तो एक तरीके से आप ये समझ लीजिए कि, अ, चैप्टर अगर आपने पढ़ा हुआ है तो वो, अ, उस चैप्टर के बारे में आपको लिखना है, अ, और आप आसानी से इस सवाल का जवाब दे पाएँगे। अच्छा, ये वाला आंसर मैंने अपलोड किया हुआ है, आप देख लीजिएगा, नहीं देखा है तो। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन, अब ये क्योंकि सिक्स चैप्टर्स हैं आपके और सारे चैप्टर्स में से एक एक क्वेश्चन हो गया आपका। अब हम जब सेवेंथ क्वेश्चन पर आएँगे तो एनिमल फार्म की बात होगी। एनिमल फार्म पर मैंने ये जो क्वेश्चन है अपलोड किया हुआ है आपके लिए आंसर इसका।
Discuss Animal Farm as an allegory. तो एनिमल फार्म को एक एलेगरी के रूप में डिस्कस कीजिए। ये अपलोडेड है और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, तो आपने ज़रूर, मुझे उम्मीद है देखा ही होगा, नहीं देखा है तो देख लीजिए। एनिमल फार्म के पूरे दस चैप्टर मैंने दस वीडियो में वो अलग अपलोड किए हैं। एक वीडियो अलग से मैंने एनिमल फार्म पे बनाई थी जिसमें समरी बताई थी और एलेगरी वाला क्वेश्चन भी डिस्कस किया था, कैरेक्टर्स भी बताए थे एनिमल फार्म के, तो वो कैरेक्टर्स के जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तो वो वाला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो एनिमल फार्म के आ, आपके आ, आपका ये क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। एलेगरी का जनरली आता ही है क्वेश्चन। एनिमल फार्म पे मैंने चार क्वेश्चंस आपके लिए बनाए हैं, ये आ, मतलब छांटे हैं। Write a critical appreciation of Animal Farm, ये 2016 में पूछा गया था ये क्वेश्चन कि एनिमल फार्म की क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिखिए। अब जब क्रिटिकल एप्रिसिएशन आप लिखेंगे तो जाहिर सी बात है, जो मैं अभी बताया कि ये जो मैंने समरी वाला वीडियो आपके लिए अपलोड किया था, तो वहाँ आपकी ये समस्या हल हो जाएगी उस वीडियो में कि क्रिटिकल एप्रिसिएशन जब आप लिखते हैं तो एक तरीके से उसकी समरी बताते हैं, उसके कैरेक्टर्स के बारे में बताते हैं, और आप वो क्योंकि एलेगरी है एनिमल फार्म एक, तो वो एलेगरी भी एज एन एलेगरी भी आप उसको बताएंगे, तो उस वीडियो में आपकी ये सारी समस्याएं हल हो जाएंगी, ये जो क्वेश्चन पूछा गया है। फिर है is it right to say that Animal Farm is more about man than animals. ये 2018 में सवाल पूछा गया था एनिमल फार्म पर कि क्या ये कहना सही है कि जो एनिमल फार्म है वो मनुष्यों के बारे में ज़्यादा है बजाय एनिमल्स के। तो फिर से बात वही आ गई जो एलेगरी में पूछा गया था, यानी क्वेश्चन तो आपको एक ही तैयार करना है, है ना, जो मैंने आपको अपलोड किया हुआ है, लेकिन वो पूछा कई तरीके से जा सकता है। और जहाँ तक है हर साल एनिमल फार्म में से क्वेश्चन करना कंपलसरी होता है, क्योंकि आप सिक्स क्वेश्चंस आपको एसेज में से आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप सारे चारों क्वेश्चंस इन एसेज वाले ही कर दें, एक क्वेश्चन एनिमल फार्म में से कंपलसरी करना होता है, तो जनरली एलेगरी पूछा जाता है वो। आ, तो अब ये जब आप इस सवाल का जवाब देंगे कि is it right to say that Animal Farm is more about man than animals, तो इस सवाल के जवाब में आप फिर से वही बताएंगे कि हाँ, मनुष्यों के बारे में बात ज़रूर उसमें जानवरों की हो रही है कि इस जानवर ने ये किया, उसने वो किया, सभा की, जानवर बोल रहे हैं, जानवर अपने कानून बना रहे हैं और उनको किस तरीके से लागू किया जा रहा है, कैसे वो उन कानूनों को अपने अनुसार ढाल लेते हैं, अपने अपनी सुविधा के अनुसार बदल लेते हैं। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ये लागू तो मनुष्यों पर होती हैं ना, मनुष्य ही तो इस तरीके से कानून बनाते हैं और अपने अनुसार ढाल लेते हैं, अपनी सुविधा के अनुसार उनमें परिवर्तन कर लेते हैं, चेंजेस ले आते हैं।
तो एनिमल फार्म क्योंकि एक एलेगरी है, इसलिए वो मनुष्यों के बारे में ही है। तो जो मैटर आप यहाँ तैयार करेंगे ना एज एन एलेगरी या फिर क्रिटिकल एप्रिसिएशन का जो मैंने आपको बताया, वही मटेरियल आपका यहाँ भी यूज़ होगा। तो क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट तरीके से पूछा गया है और आपको, लेकिन परेशान आपको बिल्कुल भी नहीं होना है, वही मैटर आपका यहाँ भी यूज़ हो जाएगा। फिर लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये है critically evaluate Animal Farm as a political novella. तो क्रिटिकली माने आलोचनात्मक रूप से, इवेल्युएट माने मूल्यांकन कीजिए एनिमल फार्म का एज अ पॉलिटिकल नॉवेला, यानी एक राजनीतिक उपन्यास के रूप में। तो जैसा कि हमने जब एज एन एलेगरी डिस्कस किया था तो बताया ही था कि ये बोल्शेविक क्रांति पर आधारित है, तो ये एक पॉलिटिकल नॉवेल है जो वहाँ पर शासन स्थापित हुआ कम्युनिस्टों का, उस पर एक सटायर है। तो ये पॉलिटिकल सटायर आपसे पूछा जाए या पॉलिटिकल नॉवेला आपसे पूछा जाए तो फिर से आपको वही मटेरियल जो आपके पास है वही यूज़ करना है एज एन एलेगरी जो आपने तैयार किया है, मैंने जो वीडियो अपलोड किया है वही वीडियो आप देख लीजिएगा। तो वही मैटर आपको यहाँ भी देना है कि वो जो पॉलिटिकल नॉवेला उसको इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो जो बोल्शेविक क्रांति हुई थी और जो कम्युनिस्ट सरकार थी रूस की 1919 के बाद जो स्थापित हुई, वो उसी पर लिखा गया नॉवेल है। तो ये दस क्वेश्चन हैं बच्चों। वैसे तो मैं कभी आप इस पक्ष में नहीं रहती कि आप सिर्फ दस क्वेश्चन तैयार करें पूरे साल। आ, मैं आपके साथ मेहनत करती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोग भी मेहनत करें पूरे साल, क्योंकि शॉर्टकट्स नहीं होते सफलता के। आ, लेकिन लास्ट मोमेंट पे तो फिर आप स्ट्रेटजी अपनाएंगे ही। पूरे साल जो पढ़ा है वो तो आपके दिमाग में रहेगा ही, लेकिन अब आपको फाइनली टेन क्वेश्चंस पर फोकस करना है। वैसे तो मैंने आपको सारे चैप्टर्स पढ़ाए ही हैं डिटेल में, एनिमल फार्म भी डिटेल में पढ़ाया है, और ये Long आंसर्स आपके फोर चैप्टर्स के अपलोड कर दिए हैं। एनिमल फार्म का Long आंसर अपलोड किया हुआ है मैंने एज एन एलेगरी, और सिर्फ दो आंसर्स मुझे और अपलोड करने हैं आपके, वो या तो आज या कल में मैं कर दूंगी। चलिए, ऑल द बेस्ट। मैं वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।